तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है। The vapour pressure of pure liquids A and B are 450 and 700 mm mercury respectively at 350 kelvin. Find out the composition of the liquid mixture if total vapour pressure is 600 mm mercury. Also find the composition of the vapour phase. तो हमें यहाँ पे दो लिक्विड्स दे रखे हैं ए एंड बी, एंड दोनों का हमें यहाँ पे vapour pressure दे रखा है 450 एंड 700 mm मरकरी। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, लिक्विड मिक्सचर के कंपोजिशन फाइंड आउट करना है जब यहाँ पे टोटल vapour pressure कितना हो, 600 mm मरकरी हो, और उसके बाद हमें यहाँ पे vapour phase के कंपोजिशन फाइंड आउट करने हैं। तो दोनों का हम यहाँ पे मोल फ्रैक्शन निकालेंगे तो वो हमारा यहाँ पे कंपोजिशन हो जाएगा इसका। तो कुल मिला के हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेंगे, मोल फ्रैक्शन निकालने पड़ेंगे। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मोल फ्रैक्शन जो लिक्विड ए एंड बी है वो हमें यहाँ पे नहीं पता, बट दोनों के जो मोल होंगे वो हमारे यहाँ पे क्या होंगे, वन के बराबर होंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, लेट कर लेंगे। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ let mole fraction, mole fraction of liquid A. तो mole fraction of liquid A को हम यहाँ पे क्या मान लेंगे, एक्स ए मान लेंगे। एक्स हम यहाँ पे मोल फ्रैक्शन से डिनोट करते हैं एंड ए हमारे यहाँ पे ए लिक्विड की बात करें तो इसको हम यहाँ पे एक्स ए मान लेंगे। एंड एज इट इज मैं यहाँ पे mole fraction of liquid B की बात करूं तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको हम यहाँ पे एक्स बी मानेंगे, बट ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, वन माइनस एक्स ए होगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों को ऐड करने पे हमारा कितना आ रहा है, वन आ रहा है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया था। अब हमें यहाँ पे क्या निकालना है, टोटल प्रेशर के फॉर्मूले से हम इसके यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, कंपोजिशन निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ टोटल प्रेशर का formula. Total pressure, total pressure को हम यहाँ पे नॉर्मल पी से डिनोट करते हैं एंड इसका जो फॉर्मूला होता है वो हमारा यहाँ पे क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, vapour pressure for A liquid plus vapour pressure of B liquid. दोनों को हमें यहाँ पे क्या करना है, ऐड करना है। और जो हमारे यहाँ पे vapour pressure of solution का फॉर्मूला होता है वो हम यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, vapour pressure of pure solvent multiply mole fraction. तो vapour pressure of pure solvent को हम यहाँ पे पी नॉट ए से डिनोट कर देंगे और जो हमारे यहाँ पे मोल फ्रैक्शन होता है उसको हम यहाँ पे एक्स से डिनोट करते हैं। तो हम यहाँ पे ए लिक्विड की बात करें तो यहाँ पे एक्स ए लिख लेंगे। एज इट इज मैं यहाँ पे बी लिक्विड की बात करूँ तो इसका जो हमारे यहाँ पे vapour pressure of solution हो जाएगा वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, vapour pressure of pure solvent for liquid B and यहाँ पे आ जाएगा mole fraction of B liquid. इसे हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे पी नॉट भी हो जाएगा एंड यहाँ पे एक्स भी आ जाएगा। एंड जो हमें यहाँ पे टोटल vapour pressure दे रखा था वो हमें यहाँ पे 600 mm दे रखा था, तो मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू लिख देता हूँ। ये हमारे यहाँ पे क्या था, 600 था। तो इससे पहले हमें यहाँ पे vapour pressure of pure solvent दोनों का दे रखा है ए एंड बी का। पी नॉट ए हमारे यहाँ पे क्या है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पी नॉट ए हमारे यहाँ पे हो जाएगा 450 mm मरकरी हो जाएगा। और जो हमारे यहाँ पे पी नॉट बी है वो हमारे यहाँ पे क्या है, 700 हंड्रेड एम एम मरकरी है। तो इनकी वैल्यू भी हम यहाँ पे पुट कर लेंगे। इससे पहले हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो हमें यहाँ पे एक्स बी की वैल्यू रखी है वो मैं यहाँ पे वन माइनस एक्स से लिख के पहले इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे वैल्यू पुट करके कंपेयर करके हम यहाँ पे क्या निकाल सकते हैं, हम यहाँ पे दोनों के मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 600 equal to P naught A और एक्स ए को हमें यहाँ पे एज इट इज लिखना है, plus P naught B, X B को हमें यहाँ पे लिखना है वन माइनस एक्स ए लिखना है। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, P naught A X A plus यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी नॉट बी माइनस का हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, P naught B X A. अब सिंपल हमें यहाँ पे क्या करनी है, वैल्यू पुट कर देनी। अब यहाँ पे दोनों में हमारा जो कॉमन आ रहा है वो हमारे यहाँ पे क्या है, एक्स ए कॉमन आ रहा है, तो मैं यहाँ पे लिख लूंगा 600 equal to X A common था तो इसको एक्स ए लिख लेंगे एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी नॉट ए माइनस का हमारे यहाँ पे आ जाएगा पी नॉट बी प्लस हमारे यहाँ पे क्या बच जाएगा, पी नॉट बी बच जाएगा। अब हमें सिंपल यहाँ पे क्या करनी है, वैल्यू पुट कर देनी है 600 equal to X A, P naught A की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या है, 450 माइनस हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 700 प्लस हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 700। ये 700 हमारे यहाँ पे लेफ्ट साइड जाएगा तो नेगेटिव का 700 हो जाएगा, नेगेटिव का 700 पॉजिटिव का 600 यहाँ पे माइनस का 100 हो जाएगा इक्वल टू, एंड ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस का 250 एक्स ए हो जाएगा। हमें यहाँ पे निकालना क्या, मोल फ्रैक्शन निकालेंगे ए लिक्विड के लिए, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, X A equal to minus से माइनस कट जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा एंड ये हमारे यहाँ पे इसके नीचे चला जाएगा तो हंड्रेड डिवाइडेड बाई यहाँ पे कितना आ जाएगा, 250 आ जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, फाइव टू जा टेन एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू बाई फाइव हमारे यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे mole fraction of liquid A निकल के आ गया जो कि हमारे यहाँ पे कितना जीरो पॉइंट फोर है। और अगर मैं यहाँ पे mole fraction of liquid B की बात करूँ तो हमें सिंपल वन माइनस जीरो पॉइंट फोर कर देना है, तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे दोनों को कंपोजिशन निकाल लिया। जब हमारे यहाँ पे vapour pressure कितना होगा, सिक्स हंड्रेड एम एम होगा। vapour phase के कंपोजिशन निकालने से पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि प्योर सॉल्वेंट के जो हमारे यहाँ पे vapour pressure है A liquid and B liquid के लिए हमारे यहाँ पे कितना कितना होगा। तो मैं यहाँ पे लिख लूंगा composition in composition in vapour phase. तो वीपी को हम यहाँ पे vapour phase डिनोट कर रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेंगे vapour pressure of pure solvent for A liquid. इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे हो जाएगा P naught A X A, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ P naught A X A and इसकी वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी हो जाएगी, पी नॉट ए की वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी थी, 450 थी, मल्टीप्लाई एक्स ए की वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी निकली है, 0.4 निकली है। तो मैं 0.4 को पॉइंट हटा के यहाँ पे नीचे से 10 डिवाइड कर सकता हूँ, तो ये हमारे यहाँ पे 0 से 0 कट जाएगा। अब हमें यहाँ पे 45 को 4 से मल्टीप्लाई करना है, 45 को 2 से करेंगे तो 90 होता है, तो 90 90 हमारे यहाँ पे आ जाएगा 180 एम एम मरकरी इसकी यूनिट आ जाएगी। अब हमें as it is B liquid के लिए निकाल लेना है, तो ये हमारा इसका vapour pressure कितना हो जाएगा, P naught B X B equal to, इसकी वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी थी, 700 मल्टीप्लाई हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 0.6 हो जाएगा। पॉइंट हटा के हम यहाँ पे 10 से डिवाइड कर सकते हैं, 0 से हमारे यहाँ पे 0 कट जाएगा, सेवन सिक्स या फोर्टी टू एंड यहाँ पे एक जीरो एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, four hundred twenty M M mercury निकल के आ जाएगा। तो इससे जो हमारे यहाँ पे टोटल vapour pressure निकल के आएगा वो हमारे यहाँ पे कितना निकल के आ जाएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल vapour pressure, दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, four twenty plus one eighty, तो ये हमारे यहाँ पे निकल के आ जाएगा सिक्स हंड्रेड एम एम मरकरी निकल के आ जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे दोनों के मोल फ्रैक्शन निकाल लेने हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ mole fraction, mole fraction of A in vapour phase. तो हम यहाँ पे पहले मोल फ्रैक्शन ऑफ ए निकालेंगे इन vapour phase, जिसको हम यहाँ पे वाई ए से डिनोट कर देंगे। तो इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, vapour pressure of A liquid divided by vapour pressure of A plus vapour pressure of B. तो vapour pressure हम सबसे पहले ए के लिए लिख लेंगे, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी ए हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, P A plus P B आ जाएगा। तो vapour pressure of pure solvent for A liquid ये हमारे यहाँ पे कितना था, 180 था, डिवाइडेड बाय हमारे यहाँ पे टोटल हो जाएगा जो कि हमारे यहाँ पे क्या है, 600 है, 0 से 0 कट जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे इन दोनों को डिवाइड कर लेंगे, ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन एंड ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा 10, तो थ्री बाई टेन हमारे यहाँ पे कितना निकल के आ जाएगा, 0.3 निकल के आ जाएगा। एज इट इज मैं यहाँ पे mole fraction of B in vapour phase निकालूंगा, आप यहाँ पे लिख सकते हैं mole fraction, mole fraction of B liquid in vapour phase. तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई बी से डिनोट कर देंगे। As it is same formula लगाएंगे, बट हमारा जो ऊपर आएगा वो हमारे यहाँ पे बी लिक्विड के लिए जो vapour phase आएगा वो आएगा, डिवाइड बाय यहाँ पे क्या हो जाएगा, P A plus P B equal to. तो जो हमारे यहाँ पे vapour pressure of pure solvent B liquid के लिए वो हमारे यहाँ पे कितना है, 420 है, डिवाइडेड बाय ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टोटल vapour pressure जो कि 600 है, 0 से हमारे यहाँ पे 0 कट जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे 6 से कर लेंगे, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू एंड यहाँ पे आ जाएगा 10, तो सेवन बाई टेन हमारे यहाँ पे कितना निकल के आ जाएगा, 0.7 निकल के आ जाएगा। तो इसका हमारे यहाँ पे आंसर निकल के आ गया। तो vapour phase का जो कंपोजिशन है वो हमारे यहाँ पे 0.3, 0.7 है, और जो हमारे यहाँ पे लिक्विड मिक्सचर के लिए जो कंपोजिशन थे वो हमारे यहाँ पे 0.4 थे एंड 0.6 थे। होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।